झारखंड के एक ऐसे स्कूल में जहां पर रात्रि पाठशाला की जा रही है, आदिवासी और पिछड़े इलाकों में पढ़ रहे बच्चों के लिए शिक्षा को एक नया आयाम देने की यहां पर कोशिश की जा रही है। कोल इंडिया के स्वतंत्र निदेशक और पूर्व आईपीएस अधिकारी रहे अरुण उरांव की संस्था अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद का रात्रि पाठशाला अब 100 के अंक को उसने छू लिया है। बड़ी बात यह है कि रात्रि पाठशाला में पढ़ने वाले छात्र कोई पैसा नहीं देते हैं और न ही पढ़ाने वाले शिक्षक एक रुपए की सैलरी लेते हैं। हमारे संवाददाता मोइजुद्दीन ने इस माहौल का जायजा लिया।
किसी भी देश और राज्य के विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज है शिक्षा, और शिक्षा की अलख जगाने के लिए झारखंड में युद्ध स्तर पर काम शुरू हो गया है। यहाँ तक कि दिन के उजाले ही नहीं बल्कि रात्रि पाठशाला की भी शुरुआत हो चुकी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ रांची के हेहल में, जहाँ रात्रि पाठशाला को संचालित करने वाले शिक्षक और बच्चे भी यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन सबसे खास बात इसमें यह है कि ये वो शिक्षक है जो खुद पढ़ते भी हैं और बच्चों को यानी दूसरों को भी शिक्षा की शिक्षा की जो संपत्ति है उससे आच्छादित करते हैं। आप इन तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं, रांची का हेहल है, जहां पे अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद के बैनर तले कार्तिक उरांव रात्रि पाठशाला आयोजित होती है और रांची के विभिन्न क्षेत्रों में करीब 100 से अधिक पाठशालाएं चल रही है, संचालित हो रही हैं, जिनके संचालित करने में इन बच्चों का भी बड़ा योगदान होता है, जो बच्चे खुद वहां से पढ़कर अब दूसरों को भी शिक्षा देने योग्य बन चुके हैं। सबसे पहले इस अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद के संस्थापक हमारे साथ मौजूद हैं अरुण उरांव जी, इनसे बात करेंगे। अरुण जी, कहाँ से ये प्रेरणा मिली, कैसे इसकी शुरुआत हुई रात्रि पाठशाला की और क्या कुछ आगे करना है?
2014 में जब मैं स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति लेके अपने घर रांची पहुंचा, तो वीकेंड्स में शनिवार एतवार को बच्चों को पढ़ाया करता था मैं, और उन्हीं बच्चों से के बीच में से मुझे जानकारी हुई कि जो ग्रामीण क्षेत्र में बच्चे हैं उनका शिक्षा का स्तर बहुत दयनीय है। तो जो अनिल है, आज जिनकी बातें हम लोगों ने सुनी, मांडर उचरी के रहने वाले थे, इनके और दो तीन साथियों ने मिलकर हमने उचरी में प्रयोग के तौर पे पहला रात्रि पाठशाला शुरू किया। और पर्पस वही कि
अभी करीब शतक भी पार कर दिया है आप लोगों ने, सौ पाठशालाएं से भी अधिक हो गई है, आगे क्या कुछ करेंगे?
देखिए, ये जो पहला तो है, ये जो सौ पाठशालाएं खुली हैं, इनका चलते रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जान रहे हैं पढ़ाने वाले गांव के ही बच्चे हैं, जो कॉलेज गोइंग बच्चे हैं, उनमें से कई लोगों को नौकरी लग जाएगी, कई लोग हायर एजुकेशन के लिए बाहर चले जाएंगे, तो उनका सब्स्टिट्यूशन गांव में होता रहे। दूसरी बात, ये जो अभी हम लोग पाठशालाएं सामुदायिक भवन और धुमकुरिया में चला रहे हैं, इनमें से कुछ पाठशालाएं चार पांच गांव के बीच में एक पाठशाला ऐसा बने जिसको छत हम लोग मुहैया करा सकें।
शिक्षा के महत्व को कैसे देखते हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद सर। शिक्षा एक ऐसा हथियार है सर, जिससे दुनिया से लड़ा जा सकता है। वो जीवन में वो हर चीज़ प्राप्त कर सकता है जो सोचता है, जो चाहता है। तो वही है रात्रि पाठशाला का मकसद वही है कि हम गरीब असहाय बच्चों को शिक्षा देकर उनके मन में वो ताकत पैदा करें जो वो बड़े घरों के लोग सोचते हैं अफसर बनने का, वो हम लोग रात्रि पाठशाला में हम लोग।
बिल्कुल बिल्कुल, रात्रि पाठशाला में तो कहते हैं कि झारखंड के बच्चे यानी कि झारखंड के नौनिहाल अब यहाँ के बच्चों को भी पढ़ाने के लिए आगे आ गए हैं। एक छोटी सी बच्ची से भी हम आपको मिलाएंगे जो छोटे छोटे होने के बावजूद बच्चों को पढ़ा रही है। कैसे पढ़ाती हो बेटा, अपना सबसे पहले नाम बताओ क्या है?
मेरा नाम परमिला उरांव है। जब रात्रि पाठशाला में शिक्षक नहीं होते हैं तब हम हम वहाँ पर पढ़ाते हैं। जो छोटे बच्चों को वैसे भी बड़ों की तरह पढ़ा तो नहीं सकते हैं, इसलिए उन्हें खेल खेल में पढ़ाते हैं।
कैसे आगे बढ़े बच्चे और कैसे शिक्षा का अलख जगाएं?
शिक्षा के बिना ज़िंदगी अंधकार है और शिक्षित होना अनिवार्य है, जिसका प्रारंभिक कार्य ये विद्यालय रात्रि पाठशाला वहन कर लिया है। तो वो तो कर ही रहे हैं, मेरे विचार से कंप्यूटर का जानकारी भी प्रारंभ से ही करना है और किया जा रहा है। तो इसमें का ये लोग का जितना भी प्रशंसा किया जाए वो कम होगा।
सर, आप लोग कैसे समर्थन करेंगे इस क्षेत्र को आगे बढ़ाने के लिए, खासकर जब देश के भविष्य, देश के बच्चे इस तरह के काम में अपना कदम बढ़ाया है?
जहाँ तक समर्थन की बात है, हम लोग इसी इसी से जुड़े हुए लोग हैं और हमारा समर्थन तो है ही, लेकिन जहाँ तक इन बच्चों की जो मेरिट है, मेधा है, उसको उकेरने के लिए जो हमारे शिक्षक वृंद, जो स्वयं ही एक स्टूडेंट है, उन लोगों ने एक बीड़ा उठाया है जो काफ़ी सराहनीय है। यह एक चेन बन गया है। छोटे बच्चों को शिक्षा देने के लिए वे स्वयं शिक्षित हो रहे हैं और इस प्रकार से एक चेन बनकर कल के दिनों में किसी भी कंपटीशन कम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए जो आज वो शिक्षक हैं, जो छोटे बच्चों को शिक्षा देने के लिए स्वयं शिक्षा अर्जन कर रहे हैं, उसके माध्यम से वो कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में सफल होने में कामयाब अवश्य होंगे।
बिल्कुल, तो झारखंड में जहां शिक्षा क्षेत्र में कई चुनौतियां हैं, कई तरह की परेशानियां हैं, बावजूद यहां के लोगों में एक उत्साह है और इस रात्रि पाठशाला को आगे बढ़ाने का जुनून भी है। ऐसे में उन बच्चों का भी हम बार-बार धन्यवाद करते हैं और बार-बार सलाम करते हैं कि इन बच्चों को हौसला और बुलंद हो और शिक्षा को ऊंचाइयों की शिखर में पहुंचाने के लिए इन बच्चों को लोगों का समर्थन मिलता रहे। अपने सहयोगी नवल के साथ मोइजुद्दीन, samacharplus, ranchi.